Hello and welcome back to the channel. तो हम inverse trigonometric functions की सीरीज़ देख रहे थे और lecture थ्री पर हम आ गए हैं, जिसमें हम कॉम्पोजिशंस कैलकुलेट कर रहे हैं। तो लास्ट lecture के अंदर अपन ने इस टाइप के क्वेश्चंस किए थे, इस टाइप की प्रैक्टिस करी थी जहाँ बाहर ट्रिग्नोमेट्री है और अंदर हमारे पास इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री है और हमने देखा था उसको कैसे इवेलुएट करना है। और अभी के lecture में हम ऐसे कॉम्पोजिशंस देखेंगे जहाँ पर बाहर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री है और अंदर ट्रिग्नोमेट्री आ रही है। तो लास्ट lecture में हमने बोला था कि जैसे sine of sine inverse x है तो आप उसको डायरेक्टली ओपन करके एक्स के इक्विवेलेंट मान सकते हैं, है ना। बट जब बाहर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री आएगी हमारे पास और जब अंदर हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री आएगी तो ये चीज हम डायरेक्टली नहीं बोल सकते। अब ऐसा क्यों होता है? ऑल्दो functions एफ और एफ इनवर्स में ये हमेशा ट्रू है कि एफ ऑफ एफ इनवर्स हमेशा एक्स होता है या एफ इनवर्स ऑफ एफ भी हमेशा एक्स होता है, पर ध्यान देने वाली बात यह बेटा कि ये जो साइन के लिए हमने साइन इनवर्स तैयार किया है ये एक पर्टिकुलर principal domain और प्रिंसिपल रेंज के लिए ट्रू है। जब हम साइन का domain minus pi by two से पाई बाई टू और रेंज माइनस वन से वन लेते हैं, उस केस के अंदर साइन इनवर्स साइन एक्स को आप एक्स लिख सकते हो क्योंकि वहां ये बाइजेक्टिव होता है और उसी के अकॉर्डिंग हमने साइन इनवर्स की डेफिनेशन तैयार करी है, है ना। तो अगर आपको याद हो तो हमने साइन एक्स को जब बाइजेक्टिव बनाया था तो हमने बोला था कि आप माइनस पाई बाई टू से pi by two domain set करो और जो कोडोमेन आप सेट कर रहे हो ये माइनस वन से वन करो, इसके अंदर ये बाइजेक्टिव भी हो जाएगा और इन्वर्टिबल भी हो जाएगा और साइन इनवर्स एक्स आ जाएगा। तो यही कन्वेंशनल डेफिनेशन ली थी जिस वजह से साइन इनवर्स का डोमेन माइनस वन से वन आ गया था और range minus pi by two से पाई बाई टू आ गई थी। तो इन दोनों इंटरवल्स के अंदर हमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें ये एक दूसरे पर अगर हम एफ ऑफ एफ इनवर्स या f inverse of f x लगाए तो बात सेम आएगी। दिक्कत तब आएगी बेटा कि साइन एक्स का डोमेन में एक्स को फर्क नहीं पड़ता, ये कुछ भी हो सकता है, पर हमारे इस इनवर्स बनाने के लिए डेफिनेशन का जो डोमेन है उससे अगर ये बाहर चला गया तो हम इसको डायरेक्टली एक्स के बराबर नहीं कर पाएंगे। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके समझते हैं। जैसे अगर आप sine inverse sine pi by three calculate करते हैं तो आपको पता है कि साइन पाई बाई थ्री जो होता है वो रूट थ्री बाई टू होता है, और अब हमें sine inverse root three by two निकालना है तो माइनस पाई बाई टू से pi by two sine inverse की रेंज है और sine theta root three by two होता है पाई बाई थ्री पे, तो इनपुट भी पाई बाई थ्री आ रहा है अपना, आउटपुट भी पाई बाई थ्री आ रहा है। बट मान लो अगर आपने ऐसा लिखा sine inverse sine two pi by three, अब क्या होगा बेटा, sine two pi by three sine pi by three दोनों सेम होते हैं क्योंकि टू पाई बाई थ्री को आप pi minus pi by three लिख सकते हो, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव है, तो ये भी sine inverse root three by two ही आएगा और इसका आउटपुट भी, क्योंकि साइन इनवर्स का output two pi by three नहीं आ सकता, उसका output minus pi by two से पाई बाई टू ही रहेगा, तो इसका भी सेम आंसर आ जाएगा जो कि पाई बाई थ्री है। तो इनपुट पाई बाई थ्री पर भी आंसर हमारे पास पाई बाई थ्री आ रहा है और टू पाई बाई थ्री पे भी पाई बाई थ्री आ रहा है।
तो इसलिए साइन इनवर्स साइन एक्स या cos inverse cos x so on, जब बाहर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री हो और अंदर ट्रिग्नोमेट्री हो तो ज़रूरी नहीं है कि f of f inverse x x ही आए। ये थोड़ा सा डिफरेंट है जो हमने lecture 2 में देखा था। तो इसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, तो मैं आपको दो तरीके बता रहा हूँ, जिसमें एक आप मैनुअली इवेलुएट करेंगे और एक आप ग्राफिकली इवेलुएट करेंगे। मैं ग्राफिकली थोड़ा प्रेफर करता हूँ, बट अपन दोनों तरीके एक बार देख सकते हैं, है ना। तो जैसे <clears throat> लेट से हमारे पास ये इवेलुएशन है sine inverse sine of five pi by x six ऐसा। तो आपको क्या करना है, आपको बस ये ध्यान रखना है कि साइन इनवर्स साइन एक्स इसकी वैल्यू आपके पास एक्स आएगी सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक केस के अंदर, है ना, जब ये x minus pi by two से पाई बाई टू हो। तो अगर आप इसको डायरेक्ट करना चाहते हो तो आपको पहले अंदर आपके इनपुट जो है साइन के उसको माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में लाने की जरूरत है। अगर आप माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू लाने में सक्सेसफुल रहे, टू पाई या पाई इनका कोई भी मल्टीपल ऐड सब्ट्रैक्ट करके, तो हमें किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी, हम आराम से आंसर तक पहुँच जाएँगे। तो जैसे <laughs> ये है फाइव पाई बाई सिक्स, तो five pi by six pi by two से थोड़ा सा बड़ा है, तो अपन यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जैसे ये जो आपका है sine five pi by six, trigonometry आपको अच्छे से आनी चाहिए। मैं इसमें से पाई सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, अगर मैं पाई सब्ट्रैक्ट करूँगा तो इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस पाई बाई सिक्स, और माइनस पाई बाई सिक्स इस इंटरवल में होता है। बट बेटा कोई भी चीज़ फ्री में नहीं आती है, अगर आप पाई सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको पाई ऐड भी करना पड़ेगा। क्या आप मेरी बात समझ रहे हो? लेकिन हमें लॉ पता है कि साइन के अंदर अगर अपन पाई प्लस थीटा कर भी दें तो आंसर माइनस साइन थीटा आता है। तो इसलिए मैंने इसको उसी फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, मैंने इसमें से पाई सब्ट्रैक्ट किया है और पाई ऐड कर दिया। तो साइन पाई प्लस थीटा को अपन लिख सकते हैं माइनस साइन थीटा। तो ये five pi by six minus pi तो हमने कर दिया, बस इस इसको करने के चक्कर में पाई भी ऐड करना पड़ा, जिस वजह से एक माइनस बाहर आ गया। ठीक है, तो अब अगर अपन इसको सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा five pi by six minus pi, और ये होता है माइनस का पाई बाई सिक्स, और साइन ऑड फंक्शन है तो माइनस बाहर आ जाएगा। तो इसका मतलब sine five pi by six लिखा जाए या साइन पाई बाई सिक्स लिखा जाए, दोनों सेम है। और क्योंकि पाई बाई सिक्स आपका माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में है, तो अब ये ब्रैकेट डायरेक्टली खुल जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा पाई बाई सिक्स के बराबर। क्या आप बात समझ रहे हो? तो sine inverse sine pi by six जो हमारे पास आ रहा है, इसकी वैल्यू आ जाएगी पाई बाई सिक्स के बराबर, है ना। ये तो रेडियंस में था, पाई से इवेलुएट करना आसान है। ऐसा भी हो सकता है जैसे लेट से sine inverse साइन सेवन ये दे दिया हमें। तो ये सेवन डिग्री नहीं है बेटा, ये सेवन रेडियंस है, रेडियंस है ना। One radian is equal to one eighty upon pi approximately fifty seven point three degrees, ठीक है। तो ये सेवन रेडियंस है। तो सेवन रेडियन की अगर आप बात करोगे तो आपको पहले इसको माइनस पाई बाई टू से लेकर के पाई बाई टू के बीच में लाना पड़ेगा। अब फिलहाल ये सेवन इसके बीच में है नहीं। सेवन अगर आप देखोगे तो ये तो टू पाई से भी बड़ा है, टू पाई से भी बड़ा है। तो ट्रिग्नोमेट्री में आपने पढ़ा होगा कि आप टू पाई का कोई भी मल्टीपल ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, है ना। तो फिलहाल के लिए हम क्या करते हैं, ये जो साइन इनवर्स साइन सेवन है इसमें अपन टू पाई सब्ट्रैक्ट करते हैं, कुछ भी फ्री नहीं आता, टू पाई ऐड भी करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन sine two pi plus theta sine theta ही होता है, यहाँ कोई साइन चेंज नहीं होगा, तो ये डायरेक्टली आ जाएगा सेवन माइनस टू पाई। अब हमें चेक करना है कि क्या सेवन माइनस टू पाई इस इंटरवल में आया है, नहीं तो कुछ और सब्ट्रैक्ट करना पड़ सकता है। तो आप seven minus two pi, pi three point one four होता है, ये कैलकुलेट करेंगे तो रफली ज़ीरो पॉइंट सेवन टू रेडियन आता है। और माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू की रेंज होती है वन पॉइंट फाइव सेवन और माइनस वन पॉइंट फाइव सेवन के बीच में, जिसमें ये लाई कर रहा है। तो इसका मतलब अब हम इसे डायरेक्टली खोल सकते हैं और आंसर आ जाएगा सेवन माइनस टू पाई के बराबर। क्या आप बात समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, है ना। इसी तरह जैसे मान लो आपके पास आ गया sine inverse of sine of minus five, तो प्रॉपर्टीज अपन ने अभी तक कुछ पढ़ी है, तो मैं आपको एक बार प्रॉपर्टी रिकॉल कर देता हूँ जो lecture 1 में देखी थी अपन ने। कुछ और प्रॉपर्टी अपन आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे जिसमें हम इसी टाइप के एक्सप्रेशंस इवेलुएट करेंगे, लेकिन टफनेस लेवल और बढ़ जाएगा। तो हमने अभी तक कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ी है। साइन इनवर्स माइनस एक्स जो है ये माइनस साइन इनवर्स एक्स होता है, ऑड फंक्शन। टेन इनवर्स भी जो है वो ऑड फंक्शन है, इसमें से भी माइनस बाहर आ जाता है। सिमिलरली कोसेक इनवर्स जो है ये भी ऑड फंक्शन है, इसमें भी अगर माइनस होगा तो यहाँ से भी माइनस बाहर आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा बाकी के जो फंक्शंस हैं जैसे कॉस इनवर्स माइनस एक्स हो गया, ये कैलकुलेट करना है, या sec inverse minus x calculate करना है, तो ये सब हमने देखा था zero comma pi by two के अबाउट सिमेट्रिक है। तो कॉस इनवर्स एक्स और कॉस इनवर्स माइनस एक्स का सम पाई था, तो हमने फर्स्ट lecture में graphs में देखा था कि आप इसको pi minus cos inverse x लिख सकते हैं, या सेक इनवर्स माइनस एक्स को pi minus sec inverse x लिख सकते हैं, या टेन इनवर्स माइनस एक्स, अच्छा टेन हम पहले लिख चुके हैं, कॉट है सॉरी, तो कॉट इनवर्स माइनस एक्स को हम pi minus cot inverse x लिख सकते हैं। तो ये चीज़ें ध्यान रखना, कुछ और प्रॉपर्टीज भी हम आगे पढ़ने वाले हैं, तो इसके अलावा बाकी प्रॉपर्टीज देखेंगे, बट अभी हम इनको यूज कर सकते हैं क्योंकि ये हम lecture 1 में देख चुके हैं। तो साइन ऑड फंक्शन है, इससे भी माइनस बाहर आ जाएगा, साइन इनवर्स ऑड है, इससे भी माइनस बाहर आ जाएगा। तो अब आपको ये इवेलुएट करना है। बट अगेन बेटा five minus pi by two से पाई बाई टू के अंदर नहीं आता है। क्या बात समझ पा रहे हो, है ना। तो <clears throat> 5 क्योंकि इसके अंदर नहीं आता है, तो अब आपके पास अगर आप ध्यान से देखोगे तो 5 पाई से तो बड़ा है 3.14, लेकिन ये जो फाइव है ये टू पाई से छोटा है, जो कि सिक्स पॉइंट टू एट होता है। तो अब हम क्या सब्ट्रैक्ट करें, कई बार अपन ऐसे फंस जाते हैं कि यार पाई सब्ट्रैक्ट करें सर या टू पाई करें, तो जनरली वो प्रेफर करो जिसके पास हो, ये ज़्यादा नज़दीक हो, तो ज़्यादा बेटर चांस है इस रेंज के अंदर आने की। तो 3.14 और 5 का डिफरेंस जो है ये लगभग 1 पॉइंट और एट सिक्स पड़ेगा, जो कि बहुत ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू ये दोनों का डिफरेंस जो 1.28 है। तो हम देख सकते हैं कि 5 टू पाई के ज़्यादा पास है। तो यहाँ भी हम यहाँ यही करेंगे जो पिछले क्वेश्चन में किया था, 5 में से बेटा टू पाई सब्ट्रैक्ट कर देते हैं और कुछ भी चीज़ फ्री नहीं होती तो टू पाई ऐड कर देते हैं। बट क्योंकि sine two pi plus theta sine theta के बराबर ही है, तो ये टू पाई प्लस वाला हट जाएगा और फाइव माइनस टू पाई आ जाएगा, जिसकी वैल्यू अगर आप कैलकुलेट करोगे तो माइनस वन पॉइंट टू एट आएगी, जो इस इंटरवल में सेफ है, इसलिए इसको खोल पाएंगे। तो बाहर एक माइनस है और अब हमारे पास आ गया है फाइव माइनस टू पाई। क्या आप बात समझ पा रहे हो? ठीक है, और ये हम छोटी वैल्यूज के लिए नहीं, आप बड़ी वैल्यूज के लिए भी कर सकते हो। जैसे मान लो आपके पास है साइन इनवर्स साइन और लेट से हंड्रेड पाई बाई थ्री, तो अगेन हमें फिर से इसे माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में लाना है। पर हंड्रेड पाई बाई थ्री अगर आप देखोगे, है ना, डिवाइड करके रिमाइंडर लेके, तो ये थर्टी थ्री पाई है ना, थर्टी थ्री पाई से बड़ा है, ये थर्टी थ्री वन बाई थ्री है बेटा, थर्टी थ्री पाई से बड़ा है हंड्रेड पाई बाई थ्री, और थर्टी वन पाई से ये क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। तो अब क्या सब्ट्रैक्ट करें, थर्टी, सॉरी, थर्टी फोर पाई से छोटा जाएगा, क्या सब्ट्रैक्ट करें थर्टी थ्री पाई या थर्टी फोर पाई, तो आप ये सब्ट्रैक्शन देखो, अगर आप हंड्रेड पाई बाई थ्री में से थर्टी थ्री पाई हटा देते हो तो पाई बाई थ्री आ रहा है, जो उस इंटरवल में है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू जो हमें चाहिए था, ठीक है। लेकिन अगर अपन यहाँ पर थर्टी फोर पाई में से हंड्रेड पाई बाई थ्री हटाएंगे बेटा, तो ये टू पाई बाई थ्री आएगा, जो पाई बाई टू से बड़ा है। तो ये प्रेफर नहीं करेंगे हम, ये प्रेफर करेंगे। समझ रहे हो कैसे जज कर रहे हैं अपन? लाना साइन इनवर्स के लिए माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में ही है, तो साइन इनवर्स साइन होगा। और यहाँ पर हम क्योंकि थर्टी थ्री पाई सब्ट्रैक्ट करने वाले हैं तो फ्री में कुछ नहीं होता, थर्टी थ्री पाई अपन को ऐड भी करना पड़ेगा। तो ये ऐसा आ गया। अब ये जो थर्टी थ्री पाई है ये पाई का ऑड मल्टीपल है, तो ये ऐड करने पर आप थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाओगे, तो इस बार साइन चेंज होने वाला है, तो इस बार साइन चेंज होगा, बिल्कुल होगा, और अंदर ये थीटा आ जाएगा। इसकी कैलकुलेशन हमने अभी परफॉर्म करी थी, ये पाई बाई थ्री है, तो ये माइनस यहाँ से बाहर ले जाओ आप, है ना, तो ये आ जाएगा minus sine inverse sine pi by three, जो हमें पता है किसके बराबर आ जाएगा पाई बाई थ्री, और बाहर एक माइनस साइन है, तो कुछ ऐसा आंसर आ जाएगा माइनस का पाई बाई थ्री।
तो इस तरह से अपन साइन इनवर्स साइन एक्स की कैलकुलेशन कर सकते हैं। इसी आइडिया की अपन ने इतनी प्रैक्टिस करी है क्योंकि हर जगह अपन यही आइडिया यूज करने वाले हैं। तो अब मान लो अपन बाकी सारे फंक्शंस की बात करें, जैसे कॉस इनवर्स कॉस एक्स है बेटा, तो यहाँ आपको पता है कि इसके लिए अपन principal domain रखते थे जीरो से पाई। तो अगर आपका x जीरो से पाई है तो ही सिर्फ और सिर्फ उसी केस के अंदर कि अगर ये कॉस इनवर्स कॉस एक्स आप निकाल रहे हो और अगर आपका x जीरो से पाई है तो उस केस के अंदर अपन यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं कि इसकी जो वैल्यू आएगी ये किसके बराबर आ जाएगी आपके पास वापस x के बराबर। अगर आपका ये इसके बाहर चला जाता है तो आपको फिर से इसको सॉल्व करके जीरो से पाई में लाना पड़ेगा, जैसे साइन के लिए किया था। बात समझ रहे हो आप? तो ये x होगा जीरो से पाई के अंदर। इसी तरह मान लो आपके पास tan इनवर्स tan x है बेटा, तो इसके लिए भी principal domain हमने सेट किया था open minus pi by two से पाई बाई टू। अगर ऐसा है तो ये x आ सकता है, नहीं है तो आपको पाई के मल्टीपल्स ऐड सब्ट्रैक्ट करने पड़ेंगे। पाई के ही मल्टीपल्स क्यों ऐड सब्ट्रैक्ट करते हैं? क्योंकि पाई बाई टू करोगे तो कॉस साइन में चेंज हो जाएगा, tan कॉट में चेंज हो जाएगा। तो ये ट्रिग्नोमेट्री वाला पार्ट आपको आई बिलीव आता है। इसी तरह अगर कॉट इनवर्स कॉट एक्स की बात कर रहे हैं अपन, तो ये x तभी होगा अगर ये किसके बीच में आ जाएगा, जीरो से पाई के बीच में, ओपन जीरो से ओपन पाई। नहीं है तो फिर से आपको इसको लेकर आना पड़ेगा इस इंटरवल में। इसी तरह अगर सेक इनवर्स सेक एक्स है तो इसका अगर आपको डोमेन याद हो प्रिंसिपल जिसमें बाइजेक्टिव बनाया था, तो ये भी अपने पास आ जाएगा जीरो से pi except pi by two. उस पर तो बेचारा डिफाइंड ही नहीं है, हम क्या करें। और फिर अगर लास्ट में आ जाए अपन कोसेक इनवर्स कोसेक एक्स पे, ध्यान रहे बेटा आइडेंटिफाई कर लेना, ये अपन तभी कर पा रहे हैं जब बाहर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री और अंदर ट्रिग्नोमेट्री है। अगर उल्टा होगा कोसेक बाहर कोसेक इनवर्स अंदर, तब तो डायरेक्टली एक्स आ जाता है हमेशा, अपन को ये सब नहीं करना पड़ता। लास्ट lecture में अपन ने देखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फटाफट जाके देखें। तो ये भी एक्स आ जाएगा अगर एक्स किसके अंदर है, माइनस पाई बाई टू से लेकर के closed pi by two except zero. तो अब अपन इन्हीं कुछ क्वेश्चंस की इसी पैटर्न पे प्रैक्टिस करने वाले हैं और उसके बाद सेकंड मेथड पर आ जाएंगे ग्राफिकल अप्रोच के अंदर। तो साइन इनवर्स के एग्जांपल से इंस्पायर होकर let's try this tan inverse tan three pi by four. अब आप पॉज करके खुद ट्राई कर सकते हैं, मैं फिलहाल डायरेक्ट सॉल्यूशंस पे आऊंगा क्वेश्चन लिखने के बाद। तो tan के अंदर हमने बोला बेटा माइनस पाई बाई टू से लेकर के पाई बाई टू के बीच में होना चाहिए, थ्री पाई बाई फोर इससे बाहर है, तो इसके अंदर लाने के लिए हम इसमें से पाई सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो ये बन जाएगा tan इनवर्स tan। जो चीज़ सब्ट्रैक्ट करते हैं वो चीज़ हमें यहाँ पर ऐड भी करनी पड़ती है, फ्री में कुछ नहीं आता इस दुनिया के अंदर। पर tan थोड़ा सा साइन से डिफरेंट है, tan पाई प्लस थीटा करते भी हैं तो tan थीटा आता है, because tan is positive in third quadrant. तो ये जो tan पाई प्लस थीटा हमने बनाया है ये सिंपली क्या बन जाएगा हमारे पास, tan theta, no change of sign at all. तो ये थोड़ा आसान है।
है ना। अब अगर अपन देखेंगे तो tan इनवर्स tan के अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस का पाई बाई फोर, जो कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में है। देयरफॉर अपना आंसर डायरेक्टली क्या आ जाएगा, माइनस पाई बाई फोर। क्या आपको बात समझ में आ रही है? तो ये सिर्फ साइन इनवर्स साइन के लिए नहीं, अपन किसी के लिए भी टेन इनवर्स कॉस इनवर्स, है ना, किसी के लिए भी इसको सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं, है ना। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल पर आते हैं अपन, है ना। तो ये वाला ट्राई करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप फिर से पॉज करेंगे और उसके बाद फिर अपन देखेंगे। तो लेट से कॉस इनवर्स में चले जाते हैं and we need to find cos inverse cos tan. तो फिर से ये टेन जो आपके पास दे रखा है, ये टेन डिग्रीज नहीं है, जिस टेन की अपन बात कर रहे हैं ये टेन रेडियंस है। तो आपको पहले देखना पड़ेगा कि ये जो टेन है, जो टेन रेडियंस की अपन बात कर रहे हैं, ये किस पाई के बीच में आ रहा है। क्या ये पाई से टू पाई के बीच में, क्या ये टू पाई से थ्री पाई के बीच में, क्या ये थ्री पाई से फोर पाई है। फिर ही अपन डिसाइड कर पाएंगे कि अपन को क्या सब्ट्रैक्ट करना है या क्या ऐड करना है। क्या आप बात समझ पा रहे हो जो मैं कहना चाह रहा हूँ? तो यही चीज अपन यहाँ करेंगे, पहले अपन को देखना पड़ेगा। तो अगर आपको कंफ्यूजन हो तो पाई 3.14 होता है, तो आप यहाँ देख सकते हो कि अगर आप 10 को 3.14 से डिवाइड करोगे तो ये 3 से बड़ा आता है बट 4 से छोटा आता है। इसका मतलब ये 3 पाई से तो बड़ा है पर 4 पाई से छोटा है। अच्छा, कॉस इनवर्स के लिए अपन को यहाँ पे क्या करना है, इसको 0 से पाई के अंदर लेकर आना है। तो अब ये थोड़ा सा साइन से आसान हो जाता है क्योंकि वहां तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू चाहिए, तो आपको देखना पड़ता है कि भाई ये टेन किसके ज्यादा नजदीक है, वो वाला पाई हटाए। यहाँ तो फंडा क्लियर है, थ्री पाई से फोर पाई के बीच को अगर जीरो से पाई बनाना है तो बट ऑब्वियस बात है बेटा कि थ्री पाई सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। अगर आप थ्री पाई सब्ट्रैक्ट कर लोगे तो उस केस के अंदर ये ten minus three pi zero से पाई के बीच में आ जाएगा, ठीक है। तो कॉस वाला थोड़ा सा डायरेक्ट एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड है, तो कॉस इनवर्स कॉस है और इसके अंदर अपन क्योंकि थ्री पाई सब्ट्रैक्ट किया है तो थ्री पाई आपको इसके केस में ऐड भी करना पड़ेगा। बात समझ रहे हो? फिर से ये ऑड मल्टीपल ऑफ पाई आ गया, तो थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर कॉस नेगेटिव होता है तो कॉस इनवर्स माइनस का cos ten minus three pi आ जाएगा। लेकिन इसमें से आप ये माइनस बाहर नहीं लेकर आ पाओगे, इसमें प्रॉपर्टी लगेगी जिसमें हमने पढ़ा है कि cos inverse of minus x जो है ये pi minus cos inverse x आता है। तो ये प्रॉपर्टी यूज करके लिखेंगे पाई माइनस कॉस इनवर्स और अंदर ये जो अपना थीटा है ये एज इट इज आ जाएगा। अब क्योंकि टेन माइनस थ्री पाई की वैल्यू पॉइंट फाइव एट के आसपास है जो कि जीरो से पाई के बीच में है, तो अब ब्रैकेट आराम से खोल सकते हैं और अपना आंसर आ जाएगा फोर पाई माइनस टेन के बराबर।
तो इस तरह से अपन इसको सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं। क्या आप बात समझ रहे हो, है ना? तो अब अपन नेक्स्ट मेथड देख रहे हैं जिसके अंदर अपन graphs का यूज करेंगे और फिर कुछ ग्राफ के एग्जांपल्स इवेलुएट करने की कोशिश करेंगे। अगेन दोनों मेथड यूज कर सकते हैं, बट स्टिल ग्राफ याद होने चाहिए। तो अब इसके अंदर अपन कुछ graphs बना रहे हैं। तो सबसे पहला अपन यहाँ पे स्टार्ट करेंगे साइन इनवर्स साइन एक्स के ग्राफ से, ठीक है। तो <clears throat> ग्राफ याद रखना है, और कैसे याद रखना है, बड़ा ही सिंपल तरीका है। बचपन में आपने जैसे माउंटेन्स बनाए थे ना, जब बचपन में ड्राइंग करते थे, बिल्कुल वही सेम ड्राइंग है बेटा। तो आपको ये पता है कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, इसके अंदर sine inverse sine x x होता है। तो आप इस इंटरवल के अंदर सिंपली क्या ड्रॉ कर दोगे, y बराबर x। तो ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के अंदर ये बन जाएगा अपने पास y बराबर x। अब आगे और पीछे ये माउंटेन की तरह बिहेव करने वाला है, है ना। कैसा, क्या कहना चाह रहा हूँ माउंटेन का मतलब, जैसे ड्राइंग्स बनाते थे अपन बचपन में, बस ये वैसा ही है। इसकी लेबलिंग और इक्वेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है, वो अपन अभी यहाँ पर लिख के देखेंगे कि ये इक्वेशंस अपन ऐसे आखिर कैसे लिख सकते हैं। तो पहले तो इंटरवल देख लो, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू पहले बनाना y बराबर x होता है। इसके आगे का अगर अपन को इंटरवल देखना है इसके केस के अंदर, तो आगे वाला जो इंटरवल है उसके लिए अपन यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी इक्वेशन लिखने वाले। एक सेकेंड स्क्रॉल कर देते हैं थोड़ा सा। तो अब कैसे लिखेंगे, जीरो पाई बाई टू के बाद पाई आता है, फिर से वापस थ्री पाई बाई टू, फिर से टू पाई। तो एक पाई इंटरवल में एक माउंटेन बनता है, जैसे जीरो से पाई में एक ऊपर का ट्रायंगल, पाई से टू पाई में नीचे ट्रायंगल, टू पाई से थ्री पाई में ऊपर, और पीक जो आती है वो पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल्स पे आती है। जैसे ये फाइव पाई बाई टू हो गया है ना, ये हो जाएगा सेवन पाई बाई टू, ये फोर पाई, नेगेटिव में भी पीछे ऐसे ही जाएगा, minus pi, minus three pi by two, minus two pi. Equations कैसे लिखोगे और यूज कैसे करोगे उस पर मैं आता हूँ। माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाली लाइन ओरिजिन से जा रही है, तो y बराबर एम एक्स है। स्लोप इन सबका वन या माइनस वन ही होगा, हमेशा ध्यान रखना। तो जो लाइन इंक्रीज कर रही है उसका स्लोप वन होगा, डिक्रीज वाली का स्लोप माइनस वन। तो जो सेकंड लाइन है पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू, इसका स्लोप होगा माइनस का वन। लेकिन अब इसमें ऐड क्या करें, उसके लिए पाई ले लो कि पाई रखने पे वैल्यू जीरो आनी चाहिए। तो अगर आप x की जगह पाई रखोगे तो y जीरो होना चाहिए। तो माइनस पाई में क्या ऐड करोगे कि ये जीरो हो जाए, प्लस पाई। तो सेकंड लाइन की इक्वेशन हो गई माइनस एक्स और साथ के अंदर आ जाएगा हमारे पास प्लस पाई। बात समझ रहे हो अपन कैसे करने वाले हैं इसको।
है ना। अब जैसे आगे आ जाओ तो वापस स्लोप प्लस वन हो गया, तो ये y बराबर हो गया x। अब आगे क्या ऐड या सब्ट्रैक्ट करें कि अगर x में टू पाई रखें तो y ज़ीरो आए, तो ऑब्वियसली आपको टू पाई हटाना पड़ेगा। तो जैसे पहले y बराबर x था, फिर y बराबर पाई माइनस एक्स आया, अब y बराबर x माइनस टू पाई आ गया। फिर वापस थर्ड की इक्वेशन लिखनी है बेटा, तो फिर से स्लोप माइनस वन आएगा तो माइनस एक्स, और थ्री पाई पे वैल्यू जीरो आनी चाहिए, लेकिन x में रखोगे तो माइनस थ्री पाई बन रहा है, इसलिए यहाँ प्लस थ्री पाई। तो इस तरह से अब आगे भी आ जाएगा y बराबर x माइनस फोर पाई, है ना। पीछे जाओगे अगर माइनस पाई पे तो यहाँ पर स्लोप नेगेटिव है तो y बराबर माइनस एक्स, और माइनस पाई इसमें रखेंगे तो प्लस पाई बन जाएगा, लेकिन आंसर जीरो आना चाहिए माइनस पाई पे, तो माइनस एक्स माइनस पाई हो जाएगा, है ना। इसी तरह माइनस टू पाई वाली ये जो लाइन है इसका स्लोप वन है तो y बराबर x, लेकिन माइनस टू पाई पे जीरो आना चाहिए तो प्लस टू पाई। अब ये इक्वेशंस लिखने का फायदा क्या हुआ, जैसे मान लो आपको कुछ वैल्यूज निकालनी है, लेट से साइन इनवर्स साइन थ्री जो अपन ने अभी कैलकुलेट करी थी, तो आप पहले थ्री ढूंढो कहाँ है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग तरीका है बेटा, बहुत मजा आएगा अगर graphs आराम से बनाओगे और याद रखोगे तो। जैसे थ्री जो है वो थ्री पॉइंट वन फोर से जस्ट पहले आता है, तो x अगर थ्री है तो इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग y की वैल्यू क्या आएगी, पाई माइनस थ्री या माइनस थ्री प्लस पाई। तो आपको इसमें कुछ शिफ्ट नहीं करना, आप बस ग्राफ पे पॉइंट को लोकेट करो ग्राफ बनाने के बाद और उसमें पुट कर दो। लेट से आपको चाहिए sine inverse sine seven pi by four ऐसा, तो सेवन पाई बाय फोर कहाँ पर होगा, पहले तो आपको ये ढूंढना पड़ेगा। तो seven pi by four pi से बड़ा है और टू पाई से छोटा है, है ना। और अब आपको पाई से टू पाई का इंटरवल तो ये इतना बड़ा है, इसमें ये कहाँ पर होगा, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये थ्री पाई बाय टू से भी बड़ा आ जाएगा, तो सेवन पाई बाय फोर इधर कहीं पड़ा होगा बेटा। अब इसको डेफिनेशन में रख दो, ये जो लाइन आप देख रहे हो इस लाइन की डेफिनेशन में रख देंगे, क्योंकि सेवन पाई बाय फोर इधर आ रहा है। इसकी डेफिनेशन लिखी थी अपन ने x माइनस टू पाई, तो आंसर आ जाएगा अपने पास seven pi by four minus two pi, ठीक है। इसी तरह अगर आपको जैसे चाहिए साइन इनवर्स साइन टेन, तो टेन जो है वो थ्री पाई से बड़ा होगा, सेवन पाई बाय टू से छोटा होगा। पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर रख के आप चेक कर सकते हो, थ्री पाई नाइन पॉइंट फोर टू आएगा, seven pi by two ten point something आएगा, तो टेन यहाँ आ गया। अब इसको ये वाली लाइन पे ये लाई कर रहा है, इसको इसमें अगर पुट कर देंगे तो ये इसकी डेफिनेशन है, ये बन जाएगा minus ten plus three pi. तो कितना आसान हो गया ग्राफ से। तो graphs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से ध्यान रखेंगे। अगला ग्राफ जिसकी अपन बात करेंगे ये आ जाएगा कॉस इनवर्स कॉस एक्स का ग्राफ।
इसको कैसे बनाएंगे, ये भी माउंटेन्स है लेकिन ये नेगेटिव नहीं होते, है ना। तो कॉस के अंदर आपको याद है principal domain अपन सेट करते हैं जीरो से पाई में, तो जीरो से पाई में ये y बराबर x ही रहता है बेटा पूरा, ठीक है। जैसे साइन में माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू था, यहाँ जीरो से पाई ही रहेगा। और अब इसके आगे अपन जाएंगे तो अब पाई से लेके टू पाई में ये वापस डिक्रीज होगा, फिर वापस इंक्रीज। और इसके आगे ये रिपीट क्यों करते हैं, क्योंकि मेन इनपुट अंदर कॉस एक्स में जा रहा है, या पहले भी देखा था तो मेन इनपुट साइन एक्स में गया था, तो ये पीरियोडिक फंक्शन हो जाते हैं। मतलब कहने का मतलब है जैसे sine of sine inverse x है, ये पीरियोडिक नहीं है क्योंकि इनपुट इनवर्स फंक्शन में जा रहा है। बट अगर आप sine inverse of sine x लोगे तो ये पीरियोडिक हो जाएगा, साइन में जा रहा है इनपुट, इसका पीरियड टू पाई था तो इसका भी नए वाले का भी टू पाई ही रहेगा। तो कॉस इनवर्स कॉस एक्स का भी पीरियड टू पाई रहेगा। तो जैसे अभी ग्राफ बनाया है, आगे भी अपन वैसा ही ग्राफ बनाएंगे, पीछे भी बिल्कुल वैसा ही ग्राफ बनेगा। तो ये टू पाई से थ्री पाई है ना, फिर आ जाएगा फोर पाई, पीछे भी माइनस पाई और फिर आ जाएगा माइनस का टू पाई। इक्वेशन वैसे ही लिखेंगे जैसे ये y बराबर x है, स्लोप पर ओरिजिन से जाने वाली नेगेटिव माइनस वन की इक्वेशन y बराबर माइनस एक्स। फिर से स्लोप नेगेटिव है लेकिन टू पाई पे वैल्यू जीरो आनी चाहिए, तो माइनस टू पाई बन रहा है यहाँ रखने पे, तो प्लस टू पाई लगा दो, ठीक है। फिर वापस स्लोप ऐसी चली जाएगी, है ना, y बराबर x, अभी भी ये टू पाई से ही पास हो रहा है, थ्री पाई मत रख देना, है ना। वो पॉइंट देखो जहां पे जीरो जा रही है लाइन, तो अभी ये टू पाई पे जीरो के लिए x माइनस टू पाई। अगली लाइन फिर से नेगेटिव स्लोप है बेटा, फोर पाई पे जीरो आना चाहिए, तो यहाँ पर क्या कर देंगे प्लस फोर पाई। फिर ये जैसे पॉजिटिव स्लोप है, माइनस टू पाई पे जीरो आना चाहिए, तो प्लस में क्या कर देंगे टू पाई प्लस। तो इस तरह से अपन कॉस का भी ग्राफ यहाँ पर बना सकते हैं, है ना। और इसके अंदर भी कोई भी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। लेट से अपन को निकालना है कॉस इनवर्स कॉस थर्टीन, ठीक है। तो ये जो कॉस इनवर्स कॉस थर्टीन अपन को यहाँ पर फाइंड आउट करना है, थर्टीन फोर पाई से बड़ा होता है, तो आगे एक लाइन और लेनी पड़ेगी अपन को, तो ये फाइव पाई, ये सिक्स पाई, तो ऑब्वियसली थर्टीन फोर पाई से बड़ा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स से, और फाइव पाई से छोटा है, तो इसकी इक्वेशन लिख लो। इसका स्लोप वन है तो x और फोर पाई पे जीरो है तो x minus four pi, thirteen इसमें पुट कर दो तो डायरेक्ट सिंपल सा आंसर आ गया अपने पास थर्टीन माइनस फोर पाई। क्या आपको बात समझ में आई कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो एक ऐसा एक क्वेश्चन देखते हैं जिसमें साइन इनवर्स कॉस इनवर्स दोनों इन्वॉल्व है। तो जैसे मान लो आपके, आपको ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है cos inverse cos four pi by seven plus sine inverse sine thirty five pi by eleven.
ठीक है। तो पहले फोर पाई बाय सेवन देखो, four pi by seven pi से छोटा ही है, तो ये तो सिंपली y बराबर x से ओपन हो जाएगा, तो ये फोर पाई बाय सेवन आ जाएगा। अब साइन इनवर्स साइन के लिए अगर अपन वापस पहले पुराने वाले ग्राफ पर आए जो अपन ने देखा था साइन के लिए, तो वहाँ से अपन को वापस एक बार आइडिया लेना पड़ेगा thirty five pi by eleven का। तो थर्टी फाइव पाई बाय इलेवन है ना, इसको आप three pi plus two pi by eleven भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये वापस इस, इसके आसपास आएगा कहीं पे, है ना। तो अगर अपन इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो ये टेन के आसपास ही होगा, थ्री पाई से तो बड़ा हो जाएगा, है ना, थ्री पाई से बड़ा होगा लेकिन सेवन पाई बाई टू से छोटा इस इंटरवल के अंदर। क्या आपको बात समझ में आ रही है मेरी, है ना। तो इसके केस के अंदर भी यही टेन वाली डेफिनेशन ही यूज होगी, जो ये लाइन अपन ने बनाई थी minus x plus three pi वाली, और इसके अंदर अब अपन thirty five pi by eleven रख देंगे तो आंसर हमारे पास आ जाएगा, है ना। इसके केस के अंदर वही डेफिनेशन यूज करेंगे पहले वाली, तो जो टेन के लिए अपन ने यूज करी थी वही वाली डेफिनेशन जो ग्राफ में थी ना अपने पास पहले minus x plus three pi, वही तो minus x plus three pi यहाँ पर भी लगा देते हैं। तो minus x plus three pi अगर यहाँ पे लगाएंगे तो इस केस के अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस एक्स और प्लस में थ्री पाई, तो ये आ गया माइनस का टू पाई बाई इलेवन। तो कॉस वाला अपन ने सॉल्व किया था फोर पाई बाई सेवन और ये ग्राफ से आ गया minus two pi by eleven, तो इसको सॉल्व करने पर आंसर आ जाएगा thirty pi by seventy seven. तो इस तरह से थोड़े से मुश्किल क्वेश्चन बना सकते हैं, बट ग्राफ से और बिना ग्राफ के भी मेथड वन भी आता है तो ये आसान हो जाता है। तो बाकी के graphs भी एक बार देख लेते हैं। तो थर्ड वाला जो अपने पास होता है ये होता है tan इनवर्स tan x का ग्राफ। tan x का पीरियड पाई है बेटा, तो जैसा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में बनाते हैं, और ध्यान रहे इसमें पाई बाई टू के मल्टीपल्स जो ऑड है इस पे ओपन होता है, तो ये, ये जो ग्राफ बना है आपका, क्योंकि इसका पीरियड पाई है तो इसमें माउंटेन नहीं बनेंगे, यही ग्राफ आगे और पीछे भी बनता रहेगा इस तरह से। ये पाई, ये थ्री पाई बाई टू, आगे भी ऐसा ही बनता रहेगा, इसमें माउंटेन्स नहीं बनेंगे ऐसा। और पीछे भी अपन इस तरह से इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, minus three pi by two से अगर अपन माइनस पाई बाई टू बनाएंगे तो ये कुछ ऐसा ही आएगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? तो आप जैसे इक्वेशन लिखोगे तो इसकी आ जाएगी y बराबर x, ठीक है। इसकी इन सब का स्लोप वन है, ये अच्छी बात है। Y बराबर x minus pi, two pi पे जीरो करना है, y बराबर x minus two pi, minus pi पे जीरो करना है, y बराबर x प्लस पाई, है ना। तो अब जैसे आपको ये निकालना है tan इनवर्स tan सेवन, तो आप देखो सेवन कहाँ पर आएगा, six point two eight, two pi के आगे और फाइव पाई बाई टू से थोड़ा सा जस्ट पीछे, तो इसको इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा seven minus two pi, simple.
ठीक है। और बाकी के graphs, अ, मोस्टली तो यही यूज होंगे आपके पास, sine inverse sine, cos inverse cos, है ना, टेन इनवर्स टेन। ध्यान रहे बाहर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री अंदर ट्रिग्नोमेट्री, बाकी के graphs भी इनके जैसे ही है। तो अगर आप कोसेक इनवर्स कोसेक एक्स का ग्राफ बनाओगे तो एज इट इज साइन वाला ही बनेगा, है ना, बस डोमेन में एक चीज का ध्यान रखना पड़ेगा। तो जैसा आपने साइन का ग्राफ बनाया था तो ये जैसे जीरो था, पाई बाई टू था, माइनस पाई बाई टू था, तो as it is same graph जो है वो कोसेक इनवर्स कोसेक एक्स का भी बनेगा, कोई तरह का चेंज हमारे पास यहाँ नहीं आएगा। पर आपको पता है कि कोसेक एक्स के लिए वो वैल्यू नहीं ले सकते जहां पे साइन एक्स जीरो हो जाए, तो जीरो है ना, मतलब graph as it is sine वाला ही बनेगा, कोई चेंज नहीं है, बस एक डोमेन को छोड़ के। तो जीरो पाई है ना, टू पाई, थ्री पाई, फोर पाई, इन पे इसको ओपन करना पड़ेगा। बाकी as it is same ditto sine का ग्राफ है, डिट्टो साइन के तरीके से ही इसको सॉल्व करना है, बस जहां जहां पे साइन जीरो हो रहा था वहां पर इसको ओपन करना पड़ेगा। सेम चीज जो है वो हमारे पास सेक इनवर्स सेक एक्स के अंदर भी आएगी बेटा। सेक इनवर्स सेक एक्स भी एकदम डिट्टो किसकी फोटोकॉपी बनने वाला है, जो आपका कॉस इनवर्स कॉस एक्स वाला ग्राफ था, एज इट इज वही ग्राफ बनने वाला है, किसी तरह का चेंज नहीं आएगा, बस डोमेन का ध्यान रखना पड़ेगा, जहां जहां पर भी आपका कॉस एक्स जीरो हो रहा है वहां पे सेक एक्स नॉट डिफाइंड है, यानी कि पाई बाई टू के जो ऑड मल्टीपल्स हैं वो हमारे डोमेन का हिस्सा अब इस बार नहीं बनने वाले। तो यहाँ पर अपन को इसके केस के अंदर क्या करना पड़ेगा, ओपन लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर अपन ने ये वाले पॉइंट्स ले लिए इसके केस के अंदर तो गड़बड़ हो जाएगी, है ना। अच्छा सॉरी, लेबलिंग में गड़बड़ कर दी, यहाँ पाई आएगा, यहाँ टू पाई आएगा। एक सेकंड इसको रीड्रॉ कर देते हैं। तो यहाँ पर तो क्लोज्ड ही है, ओपन कहाँ पर आ जाएगा, लेबलिंग एक बार सही कर देना, तो ऐसा कुछ। तो ये कहाँ पर आ जाएगा, जहां पर भी पाई बाई टू के मल्टीपल है और पाई बाई टू पर ओपन होगा, थ्री पाई बाई टू, एकदम सेम कॉस जैसा बना दो, और रास्ते में पाई के मल्टीपल्स के बीच में जो भी ऑड मल्टीपल्स आते हैं पाई बाई टू के, वहाँ ये नॉट डिफाइंड है, ये क्लोज्ड ही है ना, मैंने लेबलिंग पहले सही नहीं करी थी। तो ये ग्राफ कुछ ऐसा दिखेगा, कॉस जैसा ही है, बीच में बस जहाँ पे पाई बाई टू का मल्टीपल आता है वहां पे ओपन हो जाएगा। तो ये भी चीज़ अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है, है ना, कभी अगर जरूरत पड़े सेक इनवर्स सेक और इसकी तो ध्यान रख सकते हैं। और लास्ट जो ग्राफ अपने पास आएगा वो कॉट इनवर्स कॉट का आएगा। ये पीरियोडिक तो टेन जैसा है, बस थोड़ा सा अलग है, क्योंकि जीरो से पाई में हम बोलते थे कॉट इनवर्स एक्स जो है वो कॉट एक्स रहेगा। तो जब अपन यहाँ पे कॉट इनवर्स का ग्राफ बनाएंगे तो इसके अंदर जीरो और पाई पे तो ओपन ही आएगा, जैसे tan minus pi by two से पाई बाई टू में था। बट इसके आगे फिर अगर अब अपन यहाँ पर देखेंगे तो अब ये इसी तरह से रिपीट होता रहेगा। तो पाई से टू पाई के अंदर भी ऐसे ही आएगा। इसमें भी टेन इनवर्स टेन जैसा ही है, बस ये जीरो से पाई के बीच में बनता है ऊपर की तरफ।
इक्वेशन भी वैसे ही लिखोगे, y बराबर x, y बराबर x माइनस पाई, y बराबर x माइनस टू पाई, y बराबर x प्लस पाई, इस तरह से। तो जैसे मैंने बोला कॉट इनवर्स कॉट सिक्स बता दो क्या आ रहा है, तो सिक्स यहाँ पे लाई करेगा टू पाई से जस्ट पहले, तो आंसर आ जाएगा सिक्स माइनस पाई, ऐसा। ठीक है, तो आई होप इस lecture में आपको थोड़ा सा मज़ा आया हो। हमने काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें देखी है। हमारा जो आने वाला नेक्स्ट lecture है उसके अंदर हम नेक्स्ट जो lecture फोर है, lecture फोर में अपन inverse trigonometric function की प्रॉपर्टीज देखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है जो हमें इस तरह के एक्सप्रेशंस भी भी कैलकुलेट करने देगी जिसमें बाहर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में कुछ और होगा और अंदर ट्रिग्नोमेट्री में मे बी कुछ और हो जाए। lecture टू के अंदर अपन ने यही चीज ट्राइंगल बनाकर बाहर ट्रिग्नो और अंदर इनवर्स ट्रिग्नो के लिए तो कर ली थी, पर ये कैलकुलेशन प्रॉपर्टीज का यूज करेंगे। तो नेक्स्ट lecture में हम inverse trigonometric function की प्रॉपर्टीज करेंगे। तब तक आप इसको अच्छे से समझें, इसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और प्लीज चैनल को SCRIBE करें। जल्दी मिलते हैं अगले lecture फोर के साथ। तब तक के लिए थैंक यू एवरीवन।